नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। आज है 2 सितंबर, दिन शनिवार। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। अब ऑनलाइन सुनी जाएगी लोगों की शिकायतें। Buniyad Sanjeevani Seva में लोगों को मिल रही ये सेवाएं। सेकेंडरी और सीनियर सेकेंडरी शिक्षकों की बहाली परीक्षा पर हाईकोर्ट का निर्देश। आज होगा AdityaL1 Surya mission launch, ऐसे देखे लाइव। आज होगा एशिया कप 2023 में भारत और पाकिस्तान के बीच महामुकाबला। अब चलिए बढ़ते हैं बिहार के अब तक की 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। SBI में निकली 6160 पदों पर भर्ती। सार्वजनिक क्षेत्र के देश के सबसे बड़े बैंक भारतीय स्टेट बैंक ने विभिन्न राज्यों में अप्रेंटिस की भर्ती के लिए अधिसूचना जारी की है। जारी विज्ञापन के अनुसार सभी राज्यों में कुल 6160 अप्रेंटिस के पदों पर भर्ती की जानी है। आवेदन के इच्छुक उम्मीदवार बैंक की आधिकारिक वेबसाइट sbi.co.in पर करियर सेक्शन में एक्टिव किए गए लिंक पर जाकर ऑनलाइन तरीके से आवेदन कर सकते हैं। बता दें कि आवेदन करने की आखिरी तारीख 21 सितंबर 2023 तक निर्धारित की गई है। इसके लिए अगर शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो आवेदक को किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय या संस्थान से स्नातक पास होना अनिवार्य है। इससे जुड़ी अधिक जानकारी के लिए उम्मीदवार SBI की आधिकारिक वेबसाइट पर जारी किए गए नोटिफिकेशन को चेक कर सकते हैं। आज होगा AdityaL1 Surya mission launch, ऐसे देखे लाइव। आज यानी कि 2 सितंबर को दिन के ग्यारह बजकर पचास मिनट पर भारत का पहला सूर्य मिशन AdityaL1 को आंध्र प्रदेश स्थित श्रीहरिकोटा के सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से सूर्य की तरफ लॉन्च किया जाएगा, जिसके बाद यह 40 दिनों का सफर करने और 15 लाख किलोमीटर की दूरी तय करने के बाद पृथ्वी एवं सूर्य के बीच स्थित लैग्रेंज पॉइंट पर पहुंचेगा और फिर वहीं से सूर्य का अध्ययन करेगा। बता दें कि यह अपने साथ 7 पोलेट लेकर जाएगा। ऐसे में अगर आप AdityaL1 की लॉन्चिंग को लाइव देखना चाहते हैं तो आप ये इसरो की आधिकारिक वेबसाइट isro.gov.in पर या इसके ट्विटर हैंडल या इसके यूट्यूब चैनल पर देख सकते हैं। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन यानी कि इसरो के अध्यक्ष एस सोमनाथ के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार AdityaL1 के प्रक्षेपण की उल्टी गिनती बीते दिन शुक्रवार से ही शुरू हो चुकी है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि सूर्य के ऑब्जर्वेशन के लिए इसरो द्वारा लॉन्च किया जाने वाला पहले समर्पित भारतीय अंतरिक्ष मिशन को भारतीय वेधशाला PSLV C सत्तावन रॉकेट द्वारा लॉन्च किया जाएगा। बिहारी बर्थडे स्पेशल में आज हम बात करेंगे तोची रैना के बारे में। तोची रैना का जन्म आज ही के दिन 1971 को हुआ था। यह एक भारतीय गायक, संगीतकार और दार्शनिक है, जिन्हें हिंदी फिल्मों में पार्श्व गायक के रूप में जाना जाता है। उनके सबसे उल्लेखनीय कार्यों में फिल्म ये जवानी है दीवानी का गाना कबीरा, वेकअप सिड का इकतारा, इश्क वाले चोर है शामिल है। विशाल खुराना के साथ हिंदी फिल्म क्या यही सच है, हिंदी फिल्म शोर इन द सिटी के लिए साइबो, श्रेया घोषाल के साथ युगल गीत फिल्म भिंडी बाजार इंक के लिए मालदार की जेब और film no one killed Jessica के लिए आली रे। उन्होंने एक संगीत एल्बम तोचीनामा रिकॉर्ड किया, जिसमें तीन गाने शामिल थे, साइया, जमूड़ा और अकेला। उन्होंने Coke Studio at the rate M T V season तीन में रब्बा गाना और Coke Studio at the rate M T V season चार में गाना बन्नाडू भी गाया है। तोची को अपना पहला व्यावसायिक ब्रेक ए वेडन सड्डे में बुल्ले शाह के साथ मिला। 2008 में वह एक संगीतकार के रूप में कई फिल्मों और एल्बमों का हिस्सा रहे, जिनमें बेजुबान इश्क, नोट पे चोट और भी बहुत कुछ शामिल है। वर्तमान में अपने बैंड ऑफ बंदगी के साथ काम कर रहे हैं और बैंड के साथ भावपूर्ण सूफी संगीत तैयार कर रहे हैं। आज है Kajri Teej, जाने शुभ मुहूर्त। आज यानी कि 2 सितंबर 2023 भाद्रपद कृष्ण पक्ष की तृतीया तिथि है और आज के दिन Kajri Teej का व्रत रखा जाता है। मालूम हो कि इस साल की सबसे बड़ी तीज में से एक है। इस व्रत में सुहागिन महिलाओं के द्वारा अपने पति की लंबी आयु के लिए और संतान की खुशहाली के लिए भगवान शिव और माता पार्वती की पूजा अर्चना की जाती है। बता दें कि Kajri Teej को कजलिया तीज और सातुड़ी तीज के नाम से भी लोगों के द्वारा जाना जाता है। आज के दिन घर में झूले डाले जाते हैं और महिलाएं एक साथ मिलकर नाचती गाती है। इस दिन कजरी गीत गाने की परंपरा है। अगर इस पूजा के शुभ मुहूर्त की बात करें तो पंडितों के अनुसार पूजा का शुभ मुहूर्त सुबह सात बजकर संतावन मिनट से सुबह नौ बजकर इकतीस मिनट तक है। वहीं रात को पूजा का शुभ मुहूर्त नौ बजकर पैंतालीस मिनट से रात को ग्यारह बजकर बारह मिनट तक है। आज के दिन गेहूं, चने, चावल और सत्तू से विभिन्न तरह के पकवान बनाने की परंपरा है। इसके साथ ही आज के दिन गाय पूजन का भी विशेष महत्व है। अब मेडिकल के आधार पर भी बच्चों को नहीं मिलेगी छुट्टी। अब राज्य में बिहार बोर्ड के छात्रों को स्वास्थ्य के आधार पर उपस्थिति में दी जाने वाली 15% छूट नहीं मिलेगी। बता दें कि इस निर्णय को बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के द्वारा वापस ले लिया गया है, यानी कि अब 75% उपस्थिति को पूरी तरह से अनिवार्य कर दिया गया है। मालूम हो कि यह नियम खास तौर पर उन बच्चों के लिए वापस लिया गया है जो कक्षा नौवीं से लेकर बारहवीं तक में पढ़ाई करते हैं, क्योंकि दसवीं और बारहवीं में बोर्ड की परीक्षा होती है। ऐसे में अगर पचहत्तर प्रतिशत उपस्थिति नहीं होती है तो छात्रों को परीक्षा में बैठने की अनुमति नहीं दी जाती। मालूम हो कि इस संबंध में राज्य के सभी माध्यमिक एवं उच्च माध्यमिक विद्यालयों में इस नए आदेश को सख्ती के साथ लागू करने का निर्देश दिया गया है। बोर्ड के इस निर्णय से स्कूल में बच्चों की उपस्थिति में बढ़ोतरी होगी। विश्व प्रसिद्ध पितृपक्ष मेला इस दिन से होगा शुरू। विश्व प्रसिद्ध पितृपक्ष मेला की शुरुआत 28 सितंबर 2023 से होने वाली है, जो कि 14 अक्टूबर 2023 तक चलेगी। इस बारे में विष्णुपद मंदिर के मंत्रालय वैदिक पाठशाला पंडित राजा आचार्य के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया है कि गया जी में श्राद्ध का बड़ा महत्व है। पितृ गया जी में इंतजार करते हैं। तीर्थयात्री महालया पक्ष में श्राद्ध कर सकते हैं। गया तीर्थ क्षेत्र में यात्रा करने के लिए त्रैपाक्षिक सत्रह दिवसीय सश्राद्ध होता है। वहीं जिनके पास समय नहीं है वह आठ दिन रहकर भी वेदियों में श्राद्ध कर सकते हैं। उन्होंने बताया कि इसके अलावा पांच दिन, तीन दिन या एक दिन कम से कम रहकर भी पितरों को उद्धार किया जा सकता है। उन्होंने विष्णुपद मंदिर को लेकर कहा कि गया विष्णुपद मंदिर प्रसिद्ध है। इस मंदिर में भगवान गदाधर स्वयं आकर अपना दायां पैर उठाकर गयासुर राक्षस पर रखा था, वह विराजमान है। उन्होंने बताया कि उन्होंने वरदान दिया था कि गया तीर्थ में पिंडदान करने वालों को पितृ ऋण से मुक्ति मिलेगी।
बुनियाद संजीवनी सेवा में लोगों को मिल रही ये सेवाएं। बिहार सरकार के समाज कल्याण विभाग के द्वारा बुनियादी संजीवनी सेवा मोबाइल थेरेपी वैन विशिष्ट वाहन के माध्यम से शिविर लगाकर जिलों के सुदूरवर्ती ग्रामीण क्षेत्रों में सेवा प्रदान की जा रही है। बता दें कि बुनियादी संजीवनी सेवा में जो सेवाएं उपलब्ध करवाई गई हैं उनमें आधुनिक मशीन एवं एक्सरसाइज तकनीक के माध्यम से फिजियोथेरेपी सेवाएं, वाक तथा श्रवण संबंधी जांच, आंखों की जांच, उचित निदान एवं हस्तक्षेप, कृत्रिम अंग एवं सहायक उपकरण संबंधी मार्गदर्शन, स्वास्थ्य संबंधित आपातकालीन स्थिति में लाभार्थियों को अस्पताल भेजने की व्यवस्था, सामाजिक सुरक्षा पेंशन, सामाजिक सुरक्षा के अनेक कार्यक्रमों से संबंधित योजना का लाभ प्राप्त करने हेतु मार्गदर्शन और आवश्यक कानूनी एवं अन्य प्रकार के परामर्श शामिल है। इससे जुड़ी अधिक जानकारी के लिए सहायक निदेशक जिला सामाजिक सुरक्षा कोषांग अथवा जिला प्रबंधक बुनियाद केंद्र से संपर्क करें या हेल्पलाइन नंबर एक आठ शून्य शून्य तीन चार पाँच छह दो छह दो पर संपर्क किया जा सकता है। सरकारी स्कूलों का सामान इतने रुपए में होगा नीलाम। बिहार की राजधानी पटना के सरकारी स्कूलों में रखे पुराने बेकार सामानों का नीलामी होगा। बता दें कि इसकी जानकारी सभी मध्य माध्यमिक और उच्च माध्यमिक स्कूलों के प्राचार्य और सभी प्रकरण शिक्षा पदाधिकारी को भेज दी गई है। मालूम हो कि सामान को नीलाम किए जाने के बाद जो पैसे आएंगे उन्हें स्कूल के विकास पर खर्च किया जाएगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि स्कूल के जो सामान जिस कीमत पर नीलाम किए जाएंगे उसकी कीमत तय हो गई है, जिसके तहत बेंच, डेस्क, कुर्सी या लकड़ी छह रुपए प्रति किलोग्राम, तो वहीं लोहा एवं चदरा का सामान बीस रुपए प्रति किलोग्राम, प्लास्टिक का सामान आठ रुपए प्रति किलोग्राम, अनुपयोगी पेपर, कार्टून, बोरा पचहत्तर रुपए प्रति किलोग्राम, पुराने जनरेटर पचास रुपए प्रति किलोग्राम, इन्वर्टर, पुराना कंप्यूटर चालीस से पचास रुपए प्रति किलोग्राम, पुराना पंखा सौ रुपए प्रति पीस, पुरानी बैटरी दो से तीन हजार रुपए प्रति पीस और मध्याह्न भोजन संबंधी पुराना बर्तन जो स्टील का हो वह बीस रुपए प्रति किलो और जो एल्युमिनियम का हो उसे पचास रुपए प्रति किलो बेचा जाएगा। अब ऑनलाइन सुनी जाएंगी लोगों की शिकायतें। बीते दिन एडीजी जेएस गंगवार के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया है कि राज्य की पुलिस को हाईटेक बनाने की कवायद में मुख्यालय की ओर से एक नया फैसला लिया गया है, जिसके तहत अब हर जिले के पुलिस अधीक्षक के पास एक घंटा का समय होगा, जिसमें वे ऑनलाइन तरीके से लोगों की शिकायतों को सुन सकते हैं। उन्होंने बताया कि हर जिले के पुलिस अधीक्षक ग्यारह बजे से लेकर एक बजे तक जनता से मिलते थे। अब वे इसमें से एक घंटा का समय ऑनलाइन शिकायत के लिए देंगे। यह निर्णय पुलिस हेडक्वार्टर के द्वारा उन लोगों को देखते हुए लिया गया है जो लोग अधिकारी के सामने अपनी बात कहने नहीं पहुंच पाते थे, वे अब ऑनलाइन भी अपनी बात रख सकते हैं। उन्होंने उन्होंने बताया कि वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग और फेसबुक लाइव से भी लोगों की शिकायतें सुनी जाएंगी। मालूम हो कि इसकी शुरुआत बीते दिन से पायलट प्रोजेक्ट के तहत बिहार की राजधानी पटना, दरभंगा, muzaffarpur, भोजपुर, samastipur, गोपालगंज और katihar में हो चुकी है। कृषि वानिकी योजना अंतर्गत बांस लगाने के लिए इस दिन तक करें आवेदन। अगर आप भी कृषि वानिकी योजना अंतर्गत बांस लगाने का सुनहरा अवसर प्राप्त करना चाहते हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि बिहार सरकार के पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन विभाग के द्वारा शुरू की गई कृषि वानिकी योजना अंतर्गत बांस लगाने के लिए आवेदन जमा करने की अंतिम तिथि 30 सितंबर तक निर्धारित की गई है। मालूम हो कि इस योजना के तहत कृषकों के आर्थिक आमदनी में वृद्धि, जलवायु परिवर्तन के दुष्प्रभाव में कमी एवं उद्योगों को कच्चे माल की आपूर्ति करने हेतु निजी भूमि पर वृक्षारोपण के लिए बांस की टिश्यू कल्चर तकनीक द्वारा तैयार विभिन्न उपयोगी उन्नत प्रजातियां उपलब्ध करवाए जाएंगे। बता दें कि योजना अंतर्गत आवेदन के साथ सुरक्षित राशि दस रुपए प्रति पौधा संबंधित वन प्रमंडल पदाधिकारी के कार्यालय में नगद postal order fixed deposit NSC के द्वारा राशि जमा कर बांस का पौधा प्राप्त करें। उसके बाद तीन वर्ष पश्चात पौधे की पचास प्रतिशत से अधिक उत्तरजीविता होने पर कृषकों को साठ रुपए प्रति पौधा प्रोत्साहन राशि एवं दस रुपए सुरक्षित वापस किए जाएंगे। इससे जुड़ी अधिक जानकारी के लिए शून्य छह एक दो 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 छह नौ एक एक या नौ चार सात तीन शून्य चार पाँच नौ नौ दो पर कार्यालय अवधि के दौरान संपर्क किया जा सकता है। नगर निकायों में वास्तुविद, इंजीनियर और बिल्डर का होगा निबंधन। राज्य के नगर निकायों में वास्तुविद, इंजीनियर, टाउन प्लानर, सुपरवाइजर और बिल्डरों का पैनल तैयार किया जा रहा है। इसके लिए बीते दिन से 15 सितंबर तक ऑनलाइन आवेदन आमंत्रित किए गए हैं। वहीं ऑनलाइन आवेदनों में सुधार करने की आखिरी तारीख 26 से 30 सितंबर तक निर्धारित की गई है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि विभाग की तरफ से इसको लेकर जारी अधिसूचना के अनुसार इससे पहले भी दो बार इनकी सूची जारी हो चुकी है। ऐसे में जिन वास्तुविद, इंजीनियर, टाउन प्लानर, सुपरवाइजर और बिल्डरों का नाम इन सूची में मौजूद था, वे दोबारा आवेदन नहीं कर सकते। वहीं अगर किसी के द्वारा ऐसा किया जाता है और वे पकड़ में आते हैं तो उनके पंजीकरण को रद्द कर दिया जाएगा। मालूम हो कि यह सूची इसलिए तैयार की जा रही है ताकि नगर निकायों और आयोजन क्षेत्र प्राधिकारों या महानगर क्षेत्र प्राधिकारों में भवनों का नक्शा या लेआउट पर हस्ताक्षर कर इसे पास करने की होगी। बिहार के पर्यटन में आज हम बात करेंगे पुनौरा धाम के बारे में। बिहार के sitamarhi जिले के पुनौरा गांव में मां जानकी जन्मभूमि मंदिर है, जिसे पुनौरा धाम के नाम से भी जाना जाता है। ऐसा माना जाता है कि माता सीता का जन्म इसी स्थान पर हुआ था। इससे जुड़ी कथा है कि मिथिला में एक बार भीषण अकाल पड़ी और वहां के पुरोहित ने राजा जनक को खेत में हल चलाने की सलाह दी। जब राजा जनक हल चला रहे थे तब जमीन से मिट्टी का एक पात्र निकला जिसमें माता सीता शिशु अवस्था में थी। पुनौरा धाम के मंदिर के पीछे जानकी कुंड के नाम से एक सरोवर है। इस सरोवर को लेकर मान्यता है कि इसमें स्नान करने से संतान प्राप्ति होती है। यहाँ पंथ पाकड़ नाम की प्रसिद्ध जगह है। यह जगह माता सीता के विवाह से जुड़ी हुई है। इस जगह पर प्राचीन पीपल का पेड़ अभी भी है जिसके नीचे पालकी बनी हुई है। पुनौरा धाम आस्था का केंद्र है और यहाँ जरूर आना चाहिए। सेकेंडरी और सीनियर सेकेंडरी शिक्षकों की बहाली परीक्षा पर हाईकोर्ट का निर्देश। बीते दिन पटना हाईकोर्ट के जस्टिस राजीव रंजन प्रसाद के द्वारा सेकेंडरी और सीनियर सेकेंडरी शिक्षकों की बहाली परीक्षा को लेकर शंभू कुमार और अन्य की याचिकाओं पर सुनवाई की गई। इस दौरान कोर्ट के द्वारा निर्देश दिया गया कि सेकेंडरी और सीनियर सेकेंडरी शिक्षकों की बहाली परीक्षा में उम्र और प्रयास की सीमा पार कर चुके प्रत्याशियों को शामिल किया जाए। कोर्ट के द्वारा कहा गया कि वैसे उम्मीदवार को जिन्होंने उम्र सीमा पार कर ली उन्हें भी परीक्षा में शामिल करने का निर्देश बिहार विद्यालय परीक्षा समिति को दिया है। वक्ता दीनू कुमार ने बताया कि कोर्ट ने ऐसे उम्मीदवारों को आज दो सितंबर 2023 को दोपहर दो बजे तक फॉर्म भरने की अनुमति दी है। उन्होंने बताया कि ये परीक्षा चार सितंबर 2023 से पंद्रह सितंबर 2023 तक ली जाएगी। बता दें कि इस मामले पर अगली सुनवाई अब चार सितंबर 2023 को की जाएगी।
चारा घोटाला मामले में 36 दोषियों को मिली सजा। बीते दिन सीबीआई की विशेष अदालत के द्वारा चारा घोटाला के अंतिम मामले में दोषी करार 36 अभियुक्तों को 4-4 साल की सजा सुनाई गई है और साथ ही उन पर भारी भरकम जुर्माना भी लगाया गया है, जो कि अधिकतम 1 करोड़ और न्यूनतम 3 लाख रुपए तक का है। बता दें कि इससे पहले इस मामले को लेकर रांची की अदालत के द्वारा बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री लालू प्रसाद यादव को सजा सुनाई गई थी। वहीं अब जिन छत्तीस दोषियों को सजा सुनाया गया है उनमें Nityanand Kumar Singh, doctor Junul Bhengraj, doctor K M Prasad, doctor Radha Raman Sahay, doctor Gaurishankar Prasad, doctor Ravindra Kumar Singh, doctor Phanindra Kumar Tripathi, आपूर्तिकर्ता महेंद्र प्रसाद, देवेंद्र प्रसाद श्रीवास्तव, अशोक कुमार यादव, रामनंदन सिंह, डॉक्टर विजयेश्वरी प्रसाद सिन्हा, अजय कुमार सिन्हा, राजन मेहता, रविनंदन कुमार सिन्हा, राजेंद्र कुमार हरित समेत कई नाम शामिल हैं। अब हाई स्कूल प्लस टू में सभी घंटियों में होगी कंप्यूटर की पढ़ाई। अब राज्य के सरकारी स्कूलों में नौवीं से बारहवीं तक के किसी न किसी वर्ग के बच्चों का हर घंटी में कंप्यूटर की पढ़ाई होगी। ऐसे में इसको लेकर बिहार सरकार के शिक्षा विभाग के द्वारा समय सारणी तय कर ली गई है और अब जल्द ही इस संबंध में सभी माध्यमिक उच्च माध्यमिक विद्यालयों के लिए दिशा निर्देश जारी किए जाएंगे। मालूम हो कि राज्य के सभी माध्यमिक, उच्च माध्यमिक और कुछ चिन्हित विद्यालयों में आईसीटी लैब की स्थापना की जा रही है। विभाग की यह तैयारी है कि आईसीटी लैब किसी भी घंटी में खाली न रहे। विभाग की ओर से एक मानक भी तय किया जा रहा है, जिसमें विद्यार्थियों को कंप्यूटर की न्यूनतम क्या क्या जानकारी दी जाएगी वो विचार किया जा रहा। विद्यालय में विभाग की ओर से जनरेटर की भी व्यवस्था जल्द से जल्द करने का निर्देश दिया गया है। गंगा बेसिन के तर्ज पर विकसित होंगे बिहार के ये 10 शहर। बहुत जल्द ही नदी शहर गठबंधन योजना के दूसरे चरण के तहत राज्य के 10 शहरों को गंगा बेसिन के तर्ज पर विकसित किया जाएगा, जिनमें muzaffarpur, दरभंगा, बेतिया, purnea, आरा, छपरा, जमालपुर समेत 10 शहरों के नाम शामिल है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इसके पहले चरण के तहत बिहार की राजधानी patna, बेगूसराय, भागलपुर समेत देश के तीस शहर शामिल थे। मालूम हो कि इस योजना के तहत गंगा एवं अन्य नदियों के किनारे बसे शहरों में अपनाए गए मॉडल का अध्ययन किया जा रहा है। योजना के तहत नदी एवं शहर को स्वच्छ और प्रदूषण मुक्त बनाने पर फोकस होगा। वहीं इस योजना के तहत साफ सफाई एवं प्रदूषण नियंत्रण के साथ ही विकास की संभावनाओं पर भी काम किया जाएगा। जल संसाधन विभाग और अन्य महकमों के समन्वय से नदी के जरिए पर्यटन के विकास का भी खाका तैयार किया जाएगा। राज्य के कई जिलों में बारिश के आसार। पिछले कुछ दिनों से हो रही बारिश से लोगों को गर्मी से काफी राहत मिली थी। ऐसे में एक बार फिर से राज्य में बारिश का सिलसिला शुरू होने वाला है। दरअसल आईएमडी बिहार के द्वारा जारी किए गए पूर्वानुमान के अनुसार आज राज्य के उत्तरी भागों के जिलों के एक या दो स्थानों में वज्रपात के साथ मेघ गर्जन होने की संभावना जताई गई है। वहीं अगर हम कल यानी कि तीन सितंबर के मौसम की बात करें तो राज्य के उत्तरी भागों के जिलों के एक या दो स्थानों में वज्रपात के साथ मेघ गर्जन होने की संभावना है। बता दें कि मौसम विभाग के द्वारा जारी किए गए पूर्वानुमान के अनुसार राज्य में इस तरह की स्थिति 5 सितंबर 2023 तक बने रहने की संभावना जताई गई है।
राज्य के सभी जिलों में स्टार्टअप सेल का होगा गठन। बिहार सरकार के उद्योग विभाग के अपर मुख्य सचिव संदीप पौंड्रिक के द्वारा एक बैठक में उद्योग महाप्रबंधक को निर्देश दिया गया है कि राज्य के सभी जिलों में स्टार्टअप सेल शुरू किया जाए। वहीं जिन जिलों में स्टार्टअप सेल का गठन नहीं हुआ है वहां किसी उपयुक्त कॉलेज का चयन करें और संबंधित कॉलेज में स्टार्टअप सेल के गठन की संस्तुति तुरंत उद्योग निदेशक को भेजे। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि वर्तमान में राज्य के बत्तीस जिले ऐसे हैं जहाँ स्टार्टअप सेल का गठन किया जा चुका है। वहीं छह जिलों में अब भी गठन नहीं हो पाया है। मालूम हो कि इस बैठक में उन्होंने मुख्यमंत्री उद्यमी योजना, एमएसएमई बुनकर मुद्रा योजना, पीएमएफएमई और पीएमईजीपी के कार्यों की समीक्षा की गई और साथ ही कई निर्देश भी दिए। इंडिया गठबंधन में बनी कोऑर्डिनेशन कमेटी, CM Nitish समेत इन नेताओं ने कहा ये। बीते दिन मुंबई में हुई इंडिया गठबंधन की बैठक में कोऑर्डिनेशन कमेटी का गठन किया गया। इस बैठक में विपक्षी गठबंधन इंडिया के द्वारा जुड़ेगा भारत जीतेगा भारत का नारा दिया गया, जिसमें कुल तेरह सदस्यों को शामिल किया गया है। बता दें कि इस तेरह सदस्यीय कोऑर्डिनेशन कमेटी में तेजस्वी यादव, ललन सिंह, हेमंत सोरेन, केसी वेणुगोपाल, शरद पवार, एम के स्टालिन, संजय राउत, अभिषेक बनर्जी, राघव चड्ढा, जावेद अली खान, डी राजा, ओमर अब्दुल्ला और महबूबा मुफ्ती के नाम शामिल है। हालांकि बीते दिन हुए इस बैठक में गठबंधन का झंडा और लोगो लॉन्च नहीं किया गया और न ही संयोजक के नाम की घोषणा हो सकी। वहीं बैठक के खत्म होने के बाद CM Nitish के द्वारा कहा गया कि देश में कभी भी लोकसभा का चुनाव हो सकता है और इसके लिए सभी को अलर्ट रहना होगा। बीजेपी ने देश भर की मीडिया संस्थानों को अपने कब्जे में कर लिया है। उन्होंने हाथ जोड़ते हुए कहा कि अब जब हम लोग एकजुट हो गए हैं तो हमारे काम के बारे में भी थोड़ा लिखते रहिएगा। वहीं राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव के द्वारा कहा गया कि हमारा हौसला काफी मजबूत है, मोदी जी को हटाकर ही दम लेंगे, यह संकल्प हम लोगों ने लिया है। इस देश में मुसलमान सुरक्षित नहीं है। लालू ने कहा कि जब सीटों का बंटवारा अब शुरू होगा। इसके अलावा राहुल गांधी के द्वारा बोला गया कि इस मंच पर मौजूद पार्टी देश की 60 प्रतिशत आबादी का प्रतिनिधित्व करती है। ये एकजुट रही तो बीजेपी को हराना तय है। अब बीजेपी का जितना नामुमकिन है, बीजेपी और पीएम मोदी भ्रष्टाचार के लिप्त हैं। हमारे बीच मतभेद है लेकिन उन्हें कम किया जा रहा है और दूर किया जा रहा है। वहीं मल्लिकार्जुन खड़गे के द्वारा कहा गया कि पीएम मोदी सौ रुपए बढ़ाते हैं और दो रुपए कम करते हैं। उन्होंने पहले कीमत बढ़ाई और कीमतों में मामूली कमी की। मैं कह सकता हूं कि मोदी जी कभी गरीबों के लिए काम नहीं करेंगे। इंडिया की बैठक पर केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंह का बड़ा बयान। बीते दिन मुंबई में हुई इंडिया गठबंधन की बैठक पर केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंह के द्वारा बड़ा बयान दिया गया है। उन्होंने बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को लेकर कहा कि वे विपक्षी गठबंधन के कन्वीनर बने या ऑब्जर्वर बने, उनसे उन्हें कोई फर्क नहीं पड़ता है। जो अपने राज्य में विश्वसनीयता हासिल नहीं कर पाए वो देश में क्या कर पाएंगे। वह बिहार के अठारह साल से मुख्यमंत्री हैं। 2010 में उन्होंने 115 सीट जीती थी, जो कि 2020 में घटकर तिरालीस हो गई। इसी से अंदाजा लगाया जा सकता है कि नीतीश कुमार किस तरह अपनी विश्वसनीयता खोते जा रहे हैं। उन्हें नहीं मालूम कि जनता का दिल जीतना कितना जरूरी होता है। जो बिहार की जनता का दिल नहीं जीत पाए वो देश की जनता का क्या दिल जीतेंगे। लालू जी की मजबूरी है कि वह चाहते हैं कि नीतीश कुमार कन्वीनर बने या ऑब्जर्वर, ताकि उनके बेटे तेजस्वी यादव मुख्यमंत्री बन सके।
आज होगा एशिया कप 2023 में भारत और पाकिस्तान के बीच महामुकाबला। आज यानी कि 2 सितंबर को भारत एशिया कप 2023 का अपना पहला मुकाबला अपने पड़ोसी देश पाकिस्तान के साथ खेलने वाला है। ऐसे में आज होने वाले इस मैच को लेकर फैंस काफी बेसब्री से इंतजार कर रहे थे। बता दें कि भारत और पाकिस्तान के बीच आज होने वाला यह मैच श्रीलंका के पल्लेकेले अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियम में खेला जाएगा। ऐसे में अगर हम स्टेडियम की पिच की बात करें तो यहाँ शुरुआत में तेज गेंदबाजों को मदद मिलती है, तो बीच के ओवरों में गेंद टर्न भी होती है और स्पिनर्स कहर बरपा सकते हैं। मालूम हो कि एशिया कप 2023 से पहले भारत और पाकिस्तान टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2023 में भिड़ी थी। इस मुकाबले में टीम इंडिया ने जीत दर्ज की थी। दोनों टीमें करीब 9 महीने बाद एक बार फिर आमने सामने होने जा रही है। आज का यह महामुकाबला भारतीय समय के अनुसार दोपहर 3 बजे शुरू होगा। टॉस दोपहर 2:30 बजे होगा। इस मुकाबले को भारत में स्टार स्पोर्ट्स के जरिए टीवी पर लाइव देखा जा सकता है। भारत के इतिहास में आज की तारीख है कई कारणों से दर्ज। अकबर ने 1573 में गुजरात फतह किया। जवाहरलाल नेहरू के उपसभापतित्व में अंतरिम भारत सरकार का गठन 1946 में हुआ। कन्याकुमारी में 1970 को विवेकानंद स्मारक का उद्घाटन हुआ। भारतीय तैराक बुला चौधरी इंग्लिश चैनल 1999 में दो बार पार करने वाली प्रथम एशियाई महिला बनी। कानपुर विश्वविद्यालय के पूर्व कुलपति प्रोफेसर बी एन अस्थाना को 2008 में उत्तर प्रदेश उच्च शिक्षा विभाग की ओर से सरस्वती सम्मान देने की घोषणा की गई। केरल के प्रसिद्ध समाज सुधारक टी के माधवन का जन्म 1885 को हुआ था। प्रसिद्ध भारतीय अभिनेत्री साधना का जन्म 1941 को हुआ था। भारतीय फिल्म निर्माता पार्थो सेन गुप्ता का जन्म 1965 को हुआ था। भारतीय अभिनेता पवन कल्याण का जन्म 1971 को हुआ था। भारतीय मॉडल और अभिनेत्री उदिता गोस्वामी का जन्म उन्नीस सौ चौरासी को हुआ था। भारतीय क्रिकेटर ईशांत शर्मा का जन्म 1988 को हुआ था। भारतीय पार्श्व गायक स्मित सिंह सोढ़ी का जन्म उन्नीस सौ नवासी को हुआ था। भारत के प्रसिद्ध विद्वान, साहित्यकार और शिक्षा शास्त्री अमरनाथ झा का निधन 1955 को हुआ था। मराठी भाषा के सुप्रसिद्ध साहित्यकार विष्णु सखाराम खांडेकर का निधन उन्नीस सौ छिहत्तर को हुआ था। welcome में आज हम बात करेंगे मुफ्त लैपटॉप योजना 2023 के बारे में। सोशल मीडिया पर कई सूचनाएं वायरल होती है, लेकिन सभी सच हो ये जरूरी नहीं है। इसी क्रम में आज हम बात करेंगे मुफ्त लैपटॉप योजना 2023 के बारे में। दरअसल पीआईबी ने अपने ट्वीट में लिखा है कि सोशल मीडिया पर एक नोटिस प्रसारित हो रहा है जिसमें दावा किया जा रहा है कि भारत सरकार प्रधानमंत्री मुफ्त लैपटॉप योजना 2023 के तहत युवाओं को मुफ्त लैपटॉप दे रही है। पीआईबी ने अपने ट्वीट में आगे लिखा है कि नोटिस नकली है, ऐसी कोई योजना भारत सरकार के मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन द्वारा नहीं चलाई जा रही। इंस्टाग्राम ऐप में आ रहा ये शानदार अपडेट मेटा क्रिएटर्स और इन्फ्लुएंसर्स को कंटेंट पोस्ट करने पर और ज्यादा फ्रीडम देने वाली है। दरअसल कंपनी रील्स की टाइमिंग को 3 मिनट से बढ़ाकर 10 मिनट करने वाली है। इस अपडेट से क्रिएटर्स और इन्फ्लुएंसर को सीधा फायदा होगा और वे लॉन्ग कंटेंट भी प्लेटफॉर्म पर पोस्ट कर पाएंगे और लोग इससे नई जानकारी इंस्टाग्राम पर भी हासिल कर पाएंगे। मेटा के इस अपडेट को शुरुआत में जाने माने रिवर्स इंजीनियर एलेसेंड्रो पुल्जी ने देखा था। हालांकि अब कंपनी ने इस अपडेट को कंफर्मेशन टेक क्रंच को दे दी है। कंपनी ने कहा है कि वह इस फीचर की टेस्टिंग फिलहाल इंटरनली कर रहे हैं। आने वाले समय में ये अपडेट सभी को मिल सकता है। फिलहाल यूजर्स प्लेटफॉर्म पर केवल 3 मिनट की ही रील्स पोस्ट कर पाते हैं। ऐसे में लंबी वीडियो के लिए क्रिएटर्स को समस्या आती है और उन्हें एक एक करके इसे पोस्ट करना पड़ता है, जो व्यूवर्स के लिए भी अच्छा नहीं रहता।
बीते दिन 19,400 के ऊपर बंद हुआ निफ्टी। बीते दिन 1 सितंबर को बाजार बढ़त के साथ बंद हुआ। फार्मा को छोड़ सभी सेक्टरों में आई खरीदारी के दम पर निफ्टी बीते दिन 19,400 ऊपर के बंद हुआ। कारोबार के अंत में सेंसेक्स 555.75 अंक या शून्य दशमलव आठ छह फीसदी बढ़कर पैंसठ हजार तीन सौ सत्तासी दशमलव एक छह पर बंद हुआ। वहीं निफ्टी एक सौ इक्यासी दशमलव पाँच शून्य अंक या शून्य दशमलव नौ चार फीसदी चढ़कर उन्नीस हजार चार सौ पैंतीस दशमलव तीन शून्य पर बंद हुआ है। बीते दिन लगभग 2103 शेयर बढ़े हैं, वहीं 1456 शेयर गिरे हैं, जबकि 108 शेयरों में कोई बदलाव नहीं हुआ है। NTPC, ONGC, JSW steel, Tata steel और मारुति सुजुकी निफ्टी के टॉप गेनर रहे हैं, जबकि Cipla, HDFC life, doctor Reddy's laboratories, UltraTech cement और नेस्ले इंडिया निफ्टी के टॉप लूजर रहे। पावर, मेटल, ऑटो, टेक और गैस और बैंक इंडेक्स में एक से दो दशमलव सात फीसदी की बढ़त देखने को मिली है। हम प्रतिदिन आपसे पांच ऐसे जरूरी सवाल और उससे जुड़े जवाब बताएंगे जो कि बीपीएससी, बिहार पुलिस, दरोगा समेत एसएससी जैसे अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में काम आएंगे। सवाल इतिहास, बिहार स्पेशल, विज्ञान, करंट अफेयर्स और भूगोल से रहेंगे। पूछे गए पांचों सवाल में आपने कितना सही उत्तर दिया, कृपया करके यह हमें कमेंट करके जरूर बताएं। हमारा पहला सवाल है, मेजर ध्यानचंद हॉकी टूर्नामेंट 2023 किस शहर ने जीता है? Option A Srinagar, option B Lucknow, option C Allahabad, option D Delhi. इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए श्रीनगर। अगला सवाल, ग्लोबल इंडिया एआई 2023 का आयोजन किसके द्वारा किया जाएगा? ऑप्शन ए ऊर्जा मंत्रालय, ऑप्शन बी रक्षा मंत्रालय, ऑप्शन सी इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय, ऑप्शन डी सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्रालय। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय। अगला सवाल, डिजिटल भुगतान सहित फिनटेक सेवाएं देने वाली किस कंपनी ने स्टॉक ब्रोकिंग लॉन्च किया है? Option A Google Pay, option B PhonePe, option C Paytm, option D इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी फोन पे। अगला सवाल, बिहार से प्राप्त मौर्यकालीन अभिलेखों की भाषा क्या है? Option A Sanskrit, option B Prakrit, option C दोनों, ऑप्शन डी या कोई नहीं। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी प्राकृत। अगला सवाल, बिहार से प्राप्त मौर्यकालीन अभिलेखों की लिपि इनमें से कौन सी है? Option A Kharosthi, option B Aramaic, option C Brahmi, option D इनमें से कोई नहीं।
इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी ब्राह्मी। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है नुन्नू गोलू कुमार, धनंजय कुमार, मोहम्मद फहीम, सुशील कुमार मोदी, नंद कुमार सिंह, मोहम्मद सकीर हुसैन, प्रवीण कृष्णा, रोशन कुमार, प्रयाग सिंह, रंजीत मिश्रा, नौसद अंसारी, एच के शर्मा, सुनील यादव, बाबूलाल मरांडी, हरेश्वर कुमार। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आज भारत और पाकिस्तान के बीच होने वाले एशिया कप 2023 के मैच में आपके अनुसार किस टीम के जीतने की प्रबल संभावना है? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार की तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।